karela तो आपने कई बार खाया होगा, लेकिन इस तरह से karela आपने कभी बनाया नहीं होगा। ये karela खाने में बहुत टेस्टी है और कड़वा तो बिल्कुल नहीं लगेगा। आपके घर के बच्चे भी उंगलियां चाट चाट के खाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं वर्षा येवले, मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। चले फिर इस karele ki sabji की रेसिपी देखते हैं। तो यहाँ पे सब्जी बनाने के लिए आधा किलो karela लिया है। करेले को अच्छे से धो के पोंछ लिया, फिर कट कर लिया। गैस के ऊपर अब मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में मैंने ऑयल डाला है। ऑयल का इस्तेमाल आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पे ऑयल में मैंने karela डाल दिया है। तो देखिए सब karela एक साथ डाल देना है। और karela डालने के बाद इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक भी डालेंगे करेले के साथ, जिससे क्या होगा, karela हमारा जल्दी से फ्राई हो जाएगा और पक भी पक भी जाएगा। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। तो आप गैस को मीडियम रखते हुए हमें मीडियम गैस के ऊपर जब तक karela लाल कलर पे नहीं आता तब तक हमें इसको भूनना है, मतलब फ्राई करके रहना है। और ये चलाते हुए ही प्रोसेस करनी है, नहीं तो कोई karela जल जाता है, कोई लाल होता है या कहीं कच्चा रहता है। इसलिए आपको ये karela चलाते चलाते ही अच्छे से लाल कलर के ऊपर फ्राई कर लेना है। देखिए पाँच छः मिनट के बाद इस तरह से आपका karela हो जाएगा। अच्छे से लाल कलर पे karela फ्राई करने के लिए पूरे आपको दस पंद्रह मिनट लगेगी लगेगी। अगर करेले की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी खानी है तो आपको ना पंद्रह मिनट karela पहला फ्राई करने के लिए देना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने अच्छे से फ्राई करके karela ले लिया है। देख सकते हो आप, अच्छे से करेले के हमारा कलर चेंज हो चुका है। हल्के लाल कलर पे karela हमारा karela हमारा फ्राई हो चुका है। तो अब ये फ्राई किया हुआ karela मैं निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पे ये मैंने सब karela निकाल लिया है। तो karela फ्राई होने के बाद हमने सब karela निकाल दिया है। अभी इसी कढ़ाई में हम ना सब्जी की अगली प्रोसेस करेंगे। तो उसके लिए फिर से एक चम्मच मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है। तो यहाँ पे ये कढ़ाई में हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो बस इसमें आप डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा यहाँ पे अच्छे से फूल चुका है। तो अब इसमें हमने मीडियम साइज़ के तीन प्याज लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिए हैं और प्याज की स्लाइस पतली से कट करनी है, मोटी नहीं रखनी है। प्याज को भी अच्छे से दो तीन मिनट भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, हल्का ही प्याज भून लेना है। देखिए किस तरह से मैंने यहाँ पे ये प्याज भून लिया है। अब प्याज भूनने के बाद उसी में हम karela डालेंगे और अच्छे से प्याज के साथ एक बार हम karela मिक्स करके चला लेंगे। तो अब इसमें हमें डालने हैं मसाले।
तो यहाँ पे मैंने डाली लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, साथ ही में मैंने डाली चुटकी भर हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मैंने धना जीरा पाउडर डाली है। आपको मसाले जो जो पसंद है आप इस सब्जी में सब इस्तेमाल कर सकते हो, गरम मसाला वगैरह। मैं जब भी नॉर्मली ये करेला और प्याज की सब्ज़ी बनाती हूँ तो उसमें मैं गरम मसाला नहीं डालती हूँ, बस लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और धना जीरा पाउडर डालती हूँ। इन चीज़ों से ही ये karele ki sabji बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और चाहो तो उसमें आप थोड़ा चाट मसाला भी डाल सकते हो। आज मेरे पास चाट मसाला नहीं है तो इसलिए मैंने डाला नहीं। चाट मसाला भी इस सब्जी में बहुत मस्त टेस्ट लेके आता है। तो देखिए यहाँ पे बढ़िया तरीके से हमारी karele ki sabji तैयार हो चुकी है। कलर टेक्सचर कितना प्यारा आया है। आप इसको प्याज करेले की भी सब्जी बोल सकते हो। टिफ़िन के लिए ये सब्जी एकदम परफेक्ट है, या टिफ़िन में नहीं देनी है तो आप इसको दाल चावल के साथ बना सकते हो। तो ये हमारी karele ki sabji खाने के लिए तैयार है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताना ना भूलिएगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक एक शेयर तो एक लाइक एक कमेंट तो बनता है, ज़रूर कीजिए। और आपके घर में ये सब्ज़ी ज़रूर बना के खाइएगा। आपके साथ साथ आपके घर वालों को भी ये सब्ज़ी बहुत पसंद आने वाली है और आपके घर के छोटे बच्चे भी ये सब्ज़ी बहुत शौक से खाएंगे और टिफ़िन के लिए भी ले जाएंगे। क्योंकि जो हमने पहले karela फ्राई किया था ना, उसके वजह से इस करेले में ना बिल्कुल कड़वाहट नहीं रहती है। तो आप एक बार ज़रूर ये सब्ज़ी ट्राई कीजिए। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही कुछ न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।